हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे इस चैनल Mathematics Gyan पर। आज हम आपके बीच आए हैं एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक लेकर, जिसका यूज BANKING, Ssc, RAILWAY आदि सभी प्रकार की कंपटीशन एग्जाम्स में होता है। अगर आपको ये ट्रिक पता है तो आपके मैक्सिमम क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे। तो इसके लिए आप पूरा वीडियो देखते रहें। दोस्तों, आज का हमारा स्लोगन है no pen no paper, solve without calculator. तो आइए शुरू करते हैं हम आज का टॉपिक। दोस्तों, आजकल BANKING या फिर Ssc आदि बड़े एग्जाम्स में अक्सर देखा जाता है कि चार पांच क्वेश्चन तो Simplification के ज़रूर पूछ लिए जाते हैं और उन क्वेश्चंस को देख करके लगता है कि ये बहुत ज़्यादा टाइम टेकिंग होने वाले हैं, लेकिन अगर उनको ध्यान से देखा जाए तो उनमें कुछ न कुछ खास चीज़ ज़रूर निकलती है। तो इसीलिए हमने Simplification की एक सीरीज़ शुरू की थी, उसका ये थर्ड पार्ट आज मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूँ। तो इसमें हम आप लोगों को सिखाने वाले हैं कि बिना पेन और पेपर के किसी भी प्रकार के एडिशन या सब्ट्रैक्शन को हम बहुत ही इजीली कैसे सॉल्व कर सकते हैं। उसके लिए हमको सबसे पहले कुछ फ्रैक्शन के रूल्स देखने हैं। दोस्तों, आपको पता है कि कोई भी फ्रैक्शन तीन प्रकार का होता है, प्रॉपर, इम्प्रॉपर और मिक्स। प्रॉपर फ्रैक्शन, इसको अगर हम एग्जाम्पल से देखें तो थ्री बाई फोर ये एक प्रॉपर फ्रैक्शन है। इम्प्रॉपर फ्रैक्शन जैसे फोर बाई थ्री और mix fraction one whole one by three. Mostly दोस्तों एग्जाम में जो क्वेश्चन आते हैं वो इस टाइप के फ्रैक्शन से रिलेटेड होते हैं, क्योंकि नॉर्मल जो प्रोसेसिंग है तो उस प्रोसेसिंग के अकॉर्डिंग अगर one whole one by three को हमें सॉल्व करना हो तो हम करते क्या हैं, सबसे पहले वन को थ्री से मल्टीप्लाई करते हैं, फिर वन ऐड करते हैं और साथ में थ्री से डिवाइड करते हैं, तब ये बनता है थ्री वन जा three and one four by three. लेकिन दोस्तों, हम लोगों को इस ट्रिक को बिल्कुल भी यूज नहीं करना है। इसके लिए हम लोग कुछ रूल देखते हैं फ्रैक्शन के लिए। सबसे पहला रूल है दोस्तों, अगर कोई भी क्वेश्चन आपको एडिशन में मिलके आता है, सपोज that आपके पास आ गया two plus three upon five, तो नॉर्मल तरीके में हमें टू को फाइव से मल्टीप्लाई करने के बजाय इस टू को हमें इसी के साथ चिपका देना है केवल two whole three by five, और यही इसका आंसर बन जाता है। इसी तरीके से कोई बड़ा क्वेश्चन भी हो सकता है। Suppose that forty eight plus three by eight, तो यहाँ पर भी हमें करना कुछ नहीं है, बस केवल इस फोर्टी एट को इसी के साथ चिपका देना है। कई बार ऐसी पोजीशन आती है कि प्रॉपर के साथ इम्प्रॉपर, या ऐसे सपोज, सपोज कर लीजिए two plus five by three, तो इसको दोस्तों देखें तो ये एक इम्प्रॉपर फ्रैक्शन है, लेकिन इसको हम प्रॉपर में चेंज कर सकते हैं। तो प्रॉपर में चेंज करने का मतलब ये one whole two by three होता है, तो जब इसका हम सोल्यूशन करेंगे तो ये टू और वन इसमें ऐड हो जाएगा, तो ये three whole two by three हो जाएगा। इसी तरीके से दोस्तों सब्ट्रैक्शन में भी आ सकता है। सब्ट्रैक्शन में सपोज कर that eight minus three upon five आया। अब इसको अगर हम देखें तो इसमें दोस्तों हम क्या करते हैं, एट से इसको हम लिख सकते हैं seven plus one minus three upon five. अब दोस्तों इसको सॉल्व करने के बजाय इसको सॉल्व करना ज़्यादा इजी है। क्यों? क्योंकि ये सेवन तो हमें चिपका देना है और फाइव वन जा फाइव, फाइव से थ्री सब्ट्रैक्ट होगा तो टू अपान फाइव, तो seven whole two upon five. तो इस तरीके से दोस्तों ये छोटी छोटी कंडीशंस हैं, अगर इनको हम माइंड में रखते हैं तो हमसे दोस्तों बहुत ही जल्दी क्वेश्चन सॉल्व होने वाले हैं। तो आइए सीधे क्वेश्चन पे लेके चलते हैं हम आपको। आइए दोस्तों इस क्वेश्चन को देखते हैं। अब अगर नॉर्मल तरीके से हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करें तो टू को ट्वेंटी फाइव से मल्टीप्लाई करके वन ऐड करें, फाइव को टेन से मल्टीप्लाई करके थ्री ऐड करें, फाइव से ट्वेल्व को मल्टीप्लाई करके टू ऐड करें, फोर से सेवन को मल्टीप्लाई करके वन ऐड करें, तो इस तरह से तो बहुत टाइम लगने वाला है। लेकिन अगर थोड़ी सी एक्टिवनेस दिखाएं तो दोस्तों ये बहुत ही आसानी से और ओरल ही किया जा सकता है। पहले हम आपको लिख के करके दिखाते हैं, फिर ओरल दिखाते हैं। तो इसमें से दोस्तों हमें करना क्या है, सबसे पहले जो इनके आगे नंबर्स लिखे हैं इनको हमें अलग कर लेना है, माइनस ट्वेल्व प्लस सेवन, और बाकी का जो फ्रैक्शनल पार्ट है उसको अलग कर देना है। तो one by two plus three by five minus two by five plus one by four. अब देखिए दोस्तों इस नंबर को अगर हम सॉल्व करें तो पच्चीस और दस पैंतीस, पैंतीस और सात बयालीस, और बयालीस से बारह माइनस कर देंगे तो तीस प्लस इसको अगर हम ऐड करते हैं तो यहाँ पे देखिए दोस्तों वन बाई टू और ये वन बाई फोर एक साथ कर लें और ये दोनों सेम बेस है तो इसको डायरेक्ट सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं। तो अगर इसको हम डायरेक्ट सब्ट्रैक्ट करते हैं तो थ्री माइनस टू यानी कि one by five is equal to thirty plus, अब इसको हम इजीली सॉल्व कर सकते हैं। एलसीएम होगा ट्वेंटी, ये ऊपर आ जाएगा टू टेन जा ट्वेंटी, फोर फाइव जा ट्वेंटी, फाइव फोर जा ट्वेंटी। तो दोस्तों ये बन गया अब हमारे पास थर्टी और होल इसको ऐड करेंगे तो नाइनटीन अपान ट्वेंटी और यही आंसर हो गया। जैसा कि अभी हमने बताया था कि हम आपको इसको ओरल करके दिखाएंगे, तो दोस्तों बहुत ही आसान कंडीशन होती है ओरल करना। देखिए आप चाहें तो हमारे साथ साथ भी कर सकते हैं। ट्वेंटी फाइव और टेन, थर्टी फाइव, थर्टी फाइव में से माइनस ट्वेल्व, यानी कि आप इसको यहाँ से ऐसे कर सकते हैं, टेन माइनस ट्वेल्व बचा माइनस का टू, ट्वेंटी फाइव से टू सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ट्वेंटी थ्री और सेवन मिल करके बन गया थर्टी। अब फ्रैक्शनल पार्ट को देखते हैं, तो फ्रैक्शनल पार्ट में दोस्तों इनका दोनों का डिनोमिनेटर सेम है, तो फिर थ्री माइनस टू यानी कि वन अपान फाइव और वन अपान टू और वन अपान फाइव को ऐड करेंगे तो फाइव वन जा फाइव, टू वन जा टू, यानी कि सेवन अपान टेन, और सेवन अपान टेन के साथ अब हमको plus one upon four simple सा सॉल्व करना है और डायरेक्ट हमको आंसर मिलेगा। अब इस पूरे फ्रैक्शन के अकॉर्डिंग इसको सॉल्व करना बहुत ही इजी है, जो कि ज़्यादा से ज़्यादा पंद्रह से बीस सेकंड में सॉल्व हो जाता है। तो दोस्तों इसका आंसर थर्टी, इसका जो होल फ्रैक्शन होगा एलसीएम अगर हम इसका लें तो ये ट्वेंटी आ जाएगा, तो फोर्टीन और प्लस नाइनटीन, तो थर्टी होल नाइनटीन बाई ट्वेंटी, ये आंसर हो गया। चलिए एक क्वेश्चन और करके देखते हैं। तो वही दोस्तों इस क्वेश्चन को देखते हैं। यहाँ पर भी हम इसको अगर करते हैं तो सबसे पहले जो इनके साथ नंबर्स दिए हैं उन्हीं को हमें अलग कर लेना है और बाकी नंबर्स को सिंपल तरीके से ऐड कर देना है। One by four minus one by three. तो दोस्तों ये हो गया आठ से छः निकल गया दो, पाँच और दो सात, और प्लस इसका एलसीएम अगर हम देखते हैं तो ये हो जाता है सिक्सटी, तो बारह पंचे साठ, चौबीस, और पंद्रह चक्कू साठ और बीस तिया साठ। इसको अब आसानी से सॉल्व किया जा सकता है। तो ये बन जाता है दोस्तों चौबीस पच्चीस पंद्रह उनतालीस में से बीस सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो नाइनटीन अपान सिक्सटी और यही हो गया दोस्तों आंसर। तो यह छोटी सी कंडीशन है जिसको यूज करके बहुत ही आसानी से किया जाता है। लेकिन ये तो नॉर्मल क्वेश्चंस हो गए। अक्सर आजकल के एग्जाम में कुछ लेंथी क्वेश्चन पूछे जाते हैं जो देखने में तो बहुत लेंथी होते हैं लेकिन करने में बहुत आसान। जैसे एक क्वेश्चन देखते हैं, इस क्वेश्चन को देखें दोस्तों, अगर इसको नॉर्मल तरीके से सॉल्व करना पड़े तो पॉसिबल ही नहीं है कि हम विद इन टाइम क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएँ। ये Ssc में पूछा गया क्वेश्चन है। अब इसको अगर हम इसी ट्रिक का यूज करके देखते हैं तो देखिए दोस्तों, सबके आगे नाइन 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 है और ये one two three four five six, six time है, तो नॉर्मल तरीके से इसको सिक्स से मल्टीप्लाई कर दीजिए। बाकी जो फ्रैक्शनल पार्ट है सब में डिनोमिनेटर सेवन है, यानी कि सिंपल इसको बस हमें ऐड ही करना है। तो सिक्स और five eleven, four fifteen, three eighteen, two twenty and one, twenty one upon seven, यानी कि प्लस थ्री आने वाला है दोस्तों। आप जरा देखिए नाइन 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 को सिक्स से मल्टीप्लाई करें तो कुछ तो टाइम टेकिंग होगा, लेकिन अगर थोड़ा सा एडवांस बन जाए तो नाइन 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 का मीन्स हो गया वन थाउजेंड माइनस वन, तो इसको हम लिख सकते हैं वन थाउजेंड सॉरी सिक्स से मल्टीप्लाई करके six thousand minus six and plus three, यहाँ से बचा माइनस थ्री और इसमें से माइनस थ्री को सब्ट्रैक्ट कर दें तो फाइव नाइन नाइन सेवन और यही हो गया हमारा आंसर। तो बहुत ही कम समय में दोस्तों और बहुत ही आसान तरीके से हम इस तरीके के क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं। एक और क्वेश्चन देख लेते हैं। आइए दोस्तों इस क्वेश्चन को देखते हैं। करने का तरीका सेम वही है। अगर हम विदाउट पेन और पेपर का यूज करना चाहें तो हम सबसे पहले डायरेक्ट इसको ऐड करेंगे। तो सत्ताईस और दस, सैंतीस और पाँच, बयालीस, बयालीस में से बारह जब हम माइनस करेंगे तो तीस, तीस में जब अट्ठारह ऐड करेंगे तो हमें मिलेगा अड़तालीस प्लस। अब फ्रैक्शनल पार्ट को देखते हैं दोस्तों, तो ये दोनों पार्ट अगर आप देखें तो सेम डिनोमिनेटर के हैं और नेगेटिव और पॉजिटिव है तो डायरेक्ट माइनस हो जाएगा, बचेगा पॉजिटिव का टू अपान फाइव। इन दोनों को देखें दोस्तों तो ये इधर से तो टू अपान फाइव बच गया और इन दोनों को देखें तो इनका एलसीएम तो फोर हुआ, तो टू टू ज़ा फोर, टू थ्री फाइव अपान फोर। अब इनको अगर हम ऐड करना चाहें तो दोस्तों ये बन गया फोर्टी एट प्लस ट्वेंटी फाइव और प्लस एट, थर्टी थ्री अपान ट्वेंटी। अब इसको अगर होल फ्रैक्शन में चेंज करना चाहें, क्योंकि ये इम्प्रॉपर आ गया, तो इसको लिख सकते हैं हम दोस्तों फोर्टी एट और one whole thirteen upon twenty, यानी कि इसका आंसर हो गया forty nine whole thirteen upon twenty. तो इस तरीके से दोस्तों हम बिना पेन और पेपर या हल्की फुल्की कैलकुलेशन करके हम किसी भी क्वेश्चन को बहुत ही आसानी से ओरल सॉल्व कर सकते हैं। तो उम्मीद है दोस्तों आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो कृपया हमारे चैनल को लाइक और Subscribe ना करना ना भूलें। तो इसी के साथ हम आज की वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। नमस्कार।